हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हमारा एक आपका सीरीज चल रहा है, सीरीज है घटना चक्र पूर्वावलोकन का रिवीजन। यहाँ पर हम सभी सब्जेक्ट का, एक ही सब्जेक्ट नहीं, जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं घटना चक्र के, सभी का हम रिवीजन करते हैं। डेली नौ बजे रात में आता है ये वीडियो। देखिए हिस्ट्री का यहाँ पर कुछ क्वेश्चन हम लाते हैं जो इम्पोर्टेंट है और वही क्वेश्चन लाते हैं जो थोड़ा सा टफ रहते हैं क्वेश्चन। ठीक है, आप खुद ही देखेंगे। यहाँ देखिए साइंस का है और इसके बाद इधर देखिए उत्तर प्रदेश स्पेशल का है, पूरा मैप के थ्रू हम आपको दिखाएंगे। इसके बाद ज्योग्राफी का है और आपका इन्वायरमेंट का है, इन्वायरमेंट के बाद पॉलिटी का है, इकोनॉमिक्स का है। तो मतलब देखिए इतना पूरा आपका रिवीजन, इसका pdf भी telegram पे मिल जाएगा, जाके वहाँ पर डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए हम बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। आपने कल जो हमने हंड्रेड लाइक का टारगेट दिया था, आपने नहीं पूरा किया था, चलिए हो सकता है आज आप पूरा कर दें। तो ठीक है, अगर पसंद आएगा तो आप लाइक सब्सक्राइब करिएगा। चलते हैं, हम देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारा क्या करा। देखिए ये हमारा आपका जो मिसलिनियस होता है हिस्ट्री में पीछे, उससे क्वेश्चन लाए हैं हम, वो घटना चक्र का। तो ये देखिए ख्याल गायन किससे रिलेटेड है, सूरज खां से। ये आया है आपका यूपी यूपी यूडीए एलडीए 2010 में आया है। पखावज वादन ये किससे, पंडित अयोध्या प्रसाद रिलेटेड है इससे, पंडित अयोध्या प्रसाद। बीड़ा वादन किससे रिलेटेड है, सादिक अली खां। तो बीड़ा वादन किससे रिलेटेड है, सादिक अली खां, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तबला, तबला बीरू मिश्रा, तो तबला बीरू मिश्रा। देखिए इसी टाइप क्वेश्चन आ जाता है, थोड़ा सा टफ हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर एक है असम का ओ ओजापाली, ओजापली जो आपका ये नृत्य है, ये कहाँ होता है, असम में होता है। हिमाचल प्रदेश में क्या होता है, लड्डू होता है। पश्चिम बंगाल में जात्रा होता है। बिहार में जाट जाटिन होता है। ठीक है, बिहार में जाट जाटिन होता है, पश्चिम बंगाल में जात्रा, हिमाचल प्रदेश में लुड्डी और असम में ओजा पत्री। अब देखिए कारागम, कारागम धार्मिक लोक नृत्य ये कहाँ पर होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कारागम धार्मिक लोक नृत्य ये तमिलनाडु में होता है। कहाँ पर होता है, तमिलनाडु में होता है। आंध्र प्रदेश में बुर्रा होता है। ठीक है, आंध्र प्रदेश में क्या होता है, बुर्रा होता है, ये लोक नृत्य है। तो आंध्र प्रदेश में बुर्रा है, लोक नृत्य है। हिमाचल प्रदेश में नटी, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में नटी होता है, याद रखिएगा नटी लोक नृत्य। राजस्थान में आपका क्या है, घूमर है, राजस्थान में घूमर है। और कर्नाटक में यक्षगान है, यक्ष कर्नाटक में यक्षगान है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था कि मुगल परंपरा से प्रभावित नृत्य कौन सा है। मुगल परंपरा से प्रभावित नृत्य कथक है। वहाँ पर मोहिनीअट्टम, आपका भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी कई ऑप्शन दिए थे, वहाँ पे कथक लगाना था आपको। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर हमने एक मैप भी बनाया है।
नटी और लुड्डी ये कहाँ पे हैं आपके? ये हिमाचल प्रदेश के हैं, नटी और लुड्डी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। जाट जाटिन बिहार से रिलेटेड है। जात्रा पश्चिम बंगाल से रिलेटेड है। जात्रा कहाँ से रिलेटेड है? पश्चिम बंगाल से, वेस्ट बंगाल से। अब देखिए सत्रिया कहाँ है? असम से। सत्रिया असम से है। घूमर आपका राजस्थान से है। गरबा आपका गुजरात से है। यक्षगान आपका कर्नाटक से है। बुर्रा आपका आंध्र प्रदेश से है। कारागम, कारागम तमिलनाडु से है। और भरतनाट्यम, भरत इधर रहेंगे और मोहिनीअट्टम इधर रहेंगे, तो याद रखिएगा भरतनाट्यम। तो भरत ऐसे याद कर लीजिए, कभी भूल जाइए कि भरतनाट्यम केरल का भी कभी कंफ्यूज हो जाता है कि कहीं हम केरल लगा देते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा जो दाहिने पे होता है, दाहिने पे भरत क्या होता है, एक ये पुल्लिंग नाम है आ रहा है, मतलब एक पुरुष का नाम आ रहा है और मोहिनी एक स्त्री का नाम आ रहा है। तो हमेशा आप अगर देखेंगे अपने सामने तो भरत ये उस पे पड़ेगा, राइट पे पड़ेंगे और मोहिनी लेफ्ट पे। तो हमेशा पुलिस वो पुल्लिंग जो आपका मनुष्य जो वो हमेशा राइट पे होते हैं और, और लेफ्ट पे होते हैं। तो ऐसे कभी याद रखिएगा, कभी भूल जाइएगा तो यही ट्रिक लगा लीजिएगा, लेफ्ट पे मतलब ये मोहिनी और राइट पे भरत। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, कांग्रेस समाजवादी दल, ये भी क्वेश्चन आया था। इसकी स्थापना 1934 में हुआ था। इसके संस्थापक कौन थे? आचार्य नरेंद्र देव और जेपी नारायण। आचार्य नरेंद्र देव और जेपी नारायण इसके संस्थापक थे। लोकनायक, जेपी नारायण को लोकनायक भी कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर कितना क्वेश्चन, तीन चार क्वेश्चन में यहीं पे इसी तीन लाइन में लगा दिया, ठीक है। ये सब क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये 1937 के चुनाव में कांग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या थी। मतलब यहाँ पर पूछ रहा है कहाँ कहाँ पे कांग्रेस को 1937 का जो चुनाव हुआ था कहाँ पे बहुमत प्राप्त हुआ था, एकदम मतलब स्पष्ट बहुमत। तो सिर्फ पांच राज्यों में स्पष्ट बहुमत प्राप्त हुआ था। वो पांच राज्य कौन हैं? एक संयुक्त प्रांत है जो अभी उत्तर प्रदेश है, एक मध्य प्रांत है, एक उड़ीसा है और एक बिहार और मद, ये मद्रास। तो यहाँ पर पांच हो गए। यहाँ पर पूरा स्पष्ट बहुमत प्राप्त था। एक है मुंबई, मुंबई में भी लगभग जितनी सीट थी एक ही दो कम थी, लेकिन यहाँ भी सरकार बना लिए थे। एक शायद एक ही और दो सीट कम थी जितने बहुमत से, लेकिन यहाँ पर भी सरकार बना लिए थे। और जो दो स्थान और याद रखिएगा, पश्चिमोत्तर प्रांत और असम में भी कांग्रेस ने अन्य सहयोगियों के साथ मिलकर सहयोग सरकार बनाई थी। यहाँ पर पूरा स्पष्ट बहुमत नहीं मिला था। इस पश्चिमोत्तर साइड इसकी बात कर रहे हैं और असम की बात कर रहे हैं। यहाँ पर असम ये कांग्रेस को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला था, लेकिन दूसरे दलों से गठबंधन करके यहाँ पर सरकार बना लिए थे। लेकिन अगर स्पष्ट बहुमत की बात करें तो पांच राज्यों में याद रखिएगा। और सरकार स्पष्ट कहाँ बनाए थे? यहाँ पर। और यहाँ मुंबई में भी सरकार इन्हीं के बनी थी। छः प्रांत, अगर बोला जाता है कि छः प्रांत में बनाया गया था सरकार। लेकिन अगर वैसे देखा जाए कि अगर गठबंधन से तो ये दो प्रांत, तो ये क्वेश्चन ये पूछा जाता है मंत्रिमंडल कितने प्रांतों में कांग्रेस ने बनाया खुद का मंत्रिमंडल, तो छः राज्यों में बनाया, ठीक है। ये मतलब ये छः प्रांतों में, ये मुंबई को भी, मुंबई क्योंकि मुंबई में भी बना था, ठीक है, और पश्चिमोत्तर ये इसमें सहयोगी से के साथ मिलकर बनाई थी सरकार, पश्चिमोत्तर प्रांत और असम में। देखिए सर्वोदय शब्द का प्रथम प्रयोग किसने किया था? महात्मा गांधी जी ने किया था। ये बीपीएससी 2004 में क्वेश्चन आया है। तो सर्वोदय शब्द का प्रथम प्रयोग महात्मा गांधी जी ने किया था। अब यहाँ पर लिखा गया है मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस कब मनाया? मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस 23 मार्च उन्नीस सौ तिरालीस को यूपीपीसीएस 2008 में आया था, ठीक है। तेईस मार्च उन्नीस सौ मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस 23 मार्च उन्नीस सौ तिरालीस को मनाया। उन्नीस सौ उनतालीस में भारत प्रजामंडल, ये भी क्वेश्चन पूछा गया, Bharat Prajamandal all India state people's conference, ठीक है, इसके अध्यक्ष कौन थे? अध्यक्ष बोल रहे हैं अब उन्नीस सौ उनतालीस में भारत प्रजामंडल, तो ये इसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। अब देखिए ये यहाँ भूल ही गए थे। बंगाल नील विद्रोह, बंगाल नील विद्रोह कब हुआ? अठारह सौ उनसठ से साठ के बीच में हुआ। पाबना विद्रोह कब हुआ? तो ये अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर के, पाबना याद रखिएगा, पाबना तिहत्तर से छिहत्तर के बीच। रंपा विद्रोह कब हुआ? अठारह सौ उन्यासी से अस्सी से। जयंतिया विद्रोह अठारह सौ साठ से तिरसठ। आर ओ आर ओ दो हज़ार सोलह में। देखिए री एग्जाम में तो आपका भी पेपर हो सकता है कैंसिल हो जाए, फिर आपका भी री एग्जाम होगा। तो पेपर में कैसे आएगा? आर ओ ए आर ओ दो हज़ार तेईस री एग्जाम, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा चांस है, आप पढ़ाई जारी रखिए, नहीं तो कैंसिल होने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आपके लिए, ठीक है। तो इसलिए पढ़ाई जारी रखिए। अहोम, अहोम विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अहोम विद्रोह 1828 में। कोल विद्रोह 1831 और 32 के बीच में। संथाल विद्रोह 1855 और 56 में। मोपला विद्रोह 1921 में हुआ था। तो मोपला विद्रोह 1921 में, आर ओ आर ओ दो हज़ार सत्रह में क्वेश्चन आया है ये। देखिए अब देखिए मोडी लिपि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपके पेपर में आ ही सकता है। मोडी लिपि का प्रयोग किसके पत्र प्रपत्र में किया जाता है था, ठीक है। तो मोडी लिपि का किसके प्रपत्र में किया जाता है था, किसके बताइए? तो ये मराठों के, याद रखिए मराठों के प्रपत्रों में मोडी लिपि का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, मोडी लिपि का। छत्रपति शिवाजी से संबंधित घटनाक्रम है, ये आर ओ आर ओ दो हज़ार सोलह में क्वेश्चन आया है। चकना चाकन किले पर विजय बहुत इंपॉर्टेंट है, 1648। मुगलों से मतभेद प्रारंभ कब हुआ शिवाजी का? या सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में। अजमल अफजल खां का प्रकरण कब हुआ था? सोलह सौ उनसठ ईस्वी में। कम सोलह सौ उनसठ ईस्वी में। सूरत, सूरत पर आक्रमण कब हुआ था? सूरत पर आक्रमण और लूट कब किए थे? सोलह सौ में, ठीक है, शिवाजी ने सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में। अब देखिए ये है आमत्य, इसी मतलब छत्रपति शिवाजी मराठों में आमत्य या मजुमदार ये क्या होता था? आमत्य तो ये होते थे वित्त एवं राजस्व मंत्री होते थे, याद रखिएगा। आमत्य और मजुमदार ये वित्त और राजस्व मंत्री होते थे मराठों में, ठीक है। अब ये देखिए एक क्वेश्चन है, पतंजलि, पतंजलि किसके का समकालीन थे? पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे। यूपी पीसीएस 2011 में क्वेश्चन आया है। तो पासे पतंजलि याद रखिएगा, पासे पुष्यमित्र शुंग याद रखिएगा। तो पतंजलि पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे। सुमंत या दाबीर, ये, ये इनको क्या कहा जाता है मराठा में? विदेश मंत्री, जैसे अभी जयशंकर प्रसाद जी हैं। वाकया नवीस मंत्री, ये वाकया नवीस क्या थे? तो राजा के दैनिक कार्यों की निगरानी यही करते थे, वाकया नवीस, ठीक है। देखते हैं इसमें कह रहे हैं घर में लगे जो बल्ब और पंखे होते हैं वो किस क्रम में लगाए जाते हैं? तो घर में लगे बल्ब और पंखे हमेशा पैरेलल क्रम में लगाए जाते हैं, याद रखिएगा। कभी भी लाइट जोड़िएगा तो पैरेलल क्रम में जोड़िएगा, ठीक है, सम, इस श्रेणी क्रम में नहीं जोड़िएगा, ठीक है। तो ये पैरेलल क्रम, समांतर क्रम में होते हैं। टंगस्टन ये क्या होता है? जो बल्ब में टंगस्टन का वो नहीं, वो तंतु लगा रहता है टंगस्टन का, वो आपका हाई मेल्टिंग पॉइंट और हाई रेजिस्टेंस का होता है, ठीक है। उसका क्या होता है, मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है। मेल्टिंग पॉइंट इसलिए हाई किया जाता है क्योंकि टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता है, कम मेल्टिंग पॉइंट करेंगे तो, तो पिघल ही जाएगा, ख़राब ही हो जाएगा बल्ब। तो high resistance high melting point होता है, याद रखिएगा। ये देखिए धातुएं जो चुंबक द्वारा आकर्षित होती है वो कौन कौन सी धातुएं होती हैं? तो लोहा तो सभी जानते हैं, इसको नहीं बताने की ज़रूरत है। निकेल और कोबाल्ट भी आपका चुंबक द्वारा आकर्षित होती है। क्या? निकेल और कोबाल्ट भी आपका चुंबक द्वारा आकर्षित होती है। एल्युमिनियम आपका चुंबक द्वारा आकर्षित नहीं होता। अब देखिए विद्युत मोटर का कार्य क्या होता है? विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। डायनेमो का क्या काम होता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। मोमबत्ती का रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में, जब मोमबत्ती जलती है ना तो केमिकल टाइप रहता है, निकलता रहता है, लगता है केमिकल रिएक्शन हो रहा है, तो वो प्रकाश ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, क्या ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। अब देखिए सन में न्यूक्लियर फिजन, क्या कह रहे हैं? सन में न्यूक्लियर फिजन, फ्यूजन, ठीक है, फिजन नहीं फ्यूजन हो, ठीक है। तो सन में न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर वेरी हाई टेम्परेचर और वेरी हाई प्रेशर होता रिक्वायर्ड होती है, ठीक है। तो सन में जो न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, फ्यूजन होता है वो वेरी हाई टेम्परेचर और वेरी हाई प्रेशर। अब आप सोच रहे होंगे सर ये भूल जाते हैं कि सन में न्यूक्लियर कभी-कभी फ्यूजन दिया रहता है, कभी-कभी फ्यूजन दिया रहता है। तो आप रीजनिंग का एक क्वेश्चन पढ़े होंगे, कौन सा? जैसे लिखा रहता है फ्यूजन, आप लिखिए F U S I O N. अब इससे सन बनाइए, सन वर्ड बनाइए, एक क्वेश्चन नहीं आता आपका।
तो इसमें से आप सन बना सकते हैं कि नहीं? यस लीजिए, यू लीजिए, यन लीजिए। तो ऐसे याद कर लीजिए, जब सन आएगा तो फ्यूजन होगा, ठीक है। और ये ऐसे याद उसमें भी जैसे हाइड्रोजन बम होता है वो फ्यूजन पे काम करता है, और परमाणु बम जो होता है एटॉमिक बम होता है वो फिजन पे काम करता है, ठीक है। तो वो भी या, याद रखिए, वो भी क्वेश्चन आया है। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, भारतीय परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के जनक कौन है? होमी जहांगीर भाभा। तो भारतीय परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के जनक होमी जहांगीर भाभा हैं। लैक्टोस, लैक्टोस आपका दूध में पाया जाता है। कार्बोनिक अम्ल सोडा वाटर में, फार्मिक अम्ल लाल चींटी में, टार्टरिक अम्ल अंगूर का रस में पाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, आया क्वेश्चन। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में एसिटिलीन, एथिलीन, इथेफॉन और कैल्शियम कार्बाइड। जब आम का मौसम आता है लोग कार्बाइड से पकाते हैं, ठीक है, कच्चे फल। तो कच्चे फलों को ये चारों चीज़ें याद रखिएगा, कोई भी पूछ सकता है कृत्रिम रूप से पकाने के लिए। अब देखिए नाखून पालिश निकालने में, जैसे नाखून पालिश जब सूख जाता होगा वो, वो उसमें मतलब छुड़ाने के लिए एक एसीटोन आता है, ठीक है। तो वो क्या होता है? एसीटोन होता है। सिरका क्या होता है? सिरका आपका एसिटिक अम्ल होता है। क्या होता है? एसिटिक अम्ल होता है। प्लेग किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण होता है। एड्स वायरस के कारण होता है, सब जानते होंगे। गंजापन याद रख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। बाला वाला, तो बाला वाला किसके? कवक फंगी के कारण होता है गंजापन। मलेरिया प्रोटोजोआ याद रखिएगा, मलेरिया प्रोटोजोआ से होता है, ठीक है। अब देखिए दुर्गंध युक्त मक्खन में क्या होता है? ब्यूटोरिक अम्ल होता है। दुर्गंध युक्त मक्खन में ब्यूटोरिक अम्ल होता है। नारंगी में, संतरे में सिट्रिक अम्ल होता है, याद रखिएगा सिट्रिक अम्ल होता है। अब ये भी क्वेश्चन पूछा गया था ias में कि फार्मिक एसिड जो होता है एसिटिक अम्ल, एसिटिक एसिड से ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होता है। हाँ, एसिटिक अम्ल से ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होता है, एसिड स्ट्रॉन्गर एसिड। और दोनों क्या होते हैं? दोनों ऑर्गेनिक एसिड होते हैं। क्या होते हैं? दोनों ऑर्गेनिक एसिड होते हैं, याद रखिएगा। जो फार्मिक एसिड होता है ये ज़्यादा स्ट्रॉन्गर एसिड होता है कंपेयर टू एसिटिक एसिड। ये ias में क्वेश्चन पूछा गया है। बैक्टीरिया को देखा जा सकता है कहाँ पे? कंपाउंड माइक्रोस्कोप द्वारा। कंपाउंड माइक्रोस्कोप के द्वारा बैक्टीरिया को देखा जा सकता है। माइक्रोराइजा, माइक्रोराइजा होता है सिम्बायोटिक रिलेशन रखता है, सहजीवी रिलेशन किसके साथ रखता है? फंगी और प्लांट के साथ। किसके साथ? फंगी और प्लांट के साथ। अब देखिए गोल कृमि नेमिटोड से होने वाला रोग कौन सा है? फाइलेरिया, ठीक है। तो गोल कृमि नेमिटोड से होने वाला रोग कौन सा है? फाइलेरिया, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फेरोमोन्स पाए जाते हैं कीटों में, तो फेरोमोन्स कहाँ पाए जाते हैं? कीटों में पाए जाते हैं। और ये फेरोमोन्स क्या होते हैं? फेरोमोन्स क्या होते हैं? ये बाह्य हार्मोन्स होते हैं। ये क्या होते हैं? बाह्य हार्मोन्स होते हैं। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आया हुआ है। अब देखिए पॉलिनेटिंग एजेंट कौन है? तो पॉलिनेटिंग मतलब परागकणकारी एजेंट कौन कौन से होते हैं? तो ये कौन कौन से होते हैं? आपका चमगादड़ होता है, पक्षी होता है, मधुमक्खी। ये क्या मतलब मतलब इनका कहने का मतलब क्या है, जो जैसे एक मधुमक्खी होती है आपकी, एक फूल से दूसरे फूल में जाती है तो उनका आपका वो मतलब क्रिया आगे बढ़ती है। जैसे मनुष्य में क्रिया आगे बढ़ती है वो जनन, वैसे वहाँ पे भी उसी तरह बढ़ती है। अगर ये सब ना रहें तो दूसरा पेड़ हो ही ना, ना दूसरा फूल ही उगे, ठीक है। तो चमगादड़, पक्षी और ये मधुमक्खी पॉलिनेशन क्रिया में भाग लेते हैं तीनों लोग। अब देखिए सबसे ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो चींटी है उसके शरीर और मस्तिष्क का अनुपात कितना होता है। तो सब मैं तीन चार लिख दिया हूँ। चींटी का कितना होता है? सात अनुपात एक होता है। मानव का चालीस अनुपात एक होता है। हाथी का पाँच सौ साठ अनुपात एक होता है। डॉल्फिन का एक हज़ार अनुपात एक। इनका कहने का मतलब है अगर शरीर मतलब ये मतलब इसमें एक क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है कि किसका जिसका मस्तिष्क शरीर का अनुपात ज़्यादा होता है, तो ये चींटी का होता है। जैसे मान लीजिए आप ये सात शरीर है तो उसमें एक आपका क्या हो जाएगा, सात सात में एक आपका मस्तिष्क है। यहाँ पे मानव में चालीस में एक है तो इसमें कम हुआ। हाथी में पाँच सौ साठ में एक है तो इसमें और कम हुआ। डॉल्फिन में एक हज़ार में एक है तो इसमें और कम हुआ, ठीक है। म्यूटे म्यूटेशन थ्योरी बहुत बार पूछा जाता है, उत्परिवर्तन सिद्धांत किसने दिया? तो ह्यूगो डी ब्रिज ने दिया। उत्परिवर्तन सिद्धांत ह्यूगो डी ब्रिज ने दिया। जियो के विकास का सिद्धांत किसने दिया? चार्ल्स डार्विन ने। दो विकास दिए थे, एक लैमार्क ने दिया था। तो ऑर्गेनिक एवोल्यूशन जैव विकास किसने दिया? लैमार्क। इन दोनों में एक अंतर होता है। चार्ल्स डार्विन में नेचुरल सिलेक्शन की बात किए थे। नेचुरल सिलेक्शन मतलब कि सर्वाइव करने के लिए कुछ भी कर सकते थे, ठीक है, चाहे ओवर प्रोडक्शन करते थे चाहे सर्वाइवल करते थे। लेकिन जो लैमार्क ने दिया तो ये जिराफ वाला एग्जाम्पल लिए थे कि जिराफ अगर पत्ता खाना है तो वो पत्ता जो ऊपर रहता था वैसे मतलब ऊपर हमेशा करके खाता था तो उसकी गर्दन इसलिए लंबी हो गई। तो ये कौन बोले थे? ये लैमार्क बोले थे, ठीक है। तो याद रखिएगा ये। अब देखिए पृथ्वी पर सबसे पहले कौन आए थे? तो सील्ड एनिमल आए थे, कवच वाले जीव, जैसे सीप ऊप नहीं देखते हैं जिसका सीप यूपी बनता है, तो ये कवच वाले जीव होते हैं। फिर इंसेक्ट आए थे, इंसेक्ट के बाद रेप्टाइल्स आए थे, सबसे लास्ट में मैमल्स आए थे, ठीक है। तो याद रखिएगा सील्ड एनिमल पहले आए थे, फिर इंसेक्ट आए थे, फिर रेप्टाइल आए थे, फिर मैमल्स आए थे। इसमें जितने दिए हैं यही आपका ये आर्डर है, ठीक है।
कीट, सरीसृप, स्तनधारी लास्ट में आए थे। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब उत्तर प्रदेश स्पेशल से देखते हैं, क्वेश्चन बहुत बनता है। आज यहाँ पर हम उत्तर प्रदेश स्पेशल में जीआई टैग लिए हैं जो कि आपके बार बार पूछा जाता है। अभी आपके आर ओ आर ओ में क्या पूछा गया था? देसी घी पूछा गया था। देसी घी कहाँ से रिलेटेड है? औरैया से रिलेटेड है। कहाँ से? औरैया से रिलेटेड है। इटावा में वस्त्र से रिलेटेड है। उन्नाव में जरी जरदोजी से रिलेटेड है। हींग कहाँ से रिलेटेड है? तो हींग हाथरस से है, ये भी कई बार पूछा जाता है। गुड़ दो जगह से है। गुड़ एक आपका मुजफ्फरनगर से है, याद रखिएगा मुजफ्फरनगर से, एक अयोध्या से है। अयोध्या कहाँ है? यहाँ पर है। तो देखिए यहाँ गुड़ है, अयोध्या और ये ये वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट का है, ठीक है। बहुत बार पूछा जाता है, आपके पेपर में हर बार आता है, जैसे इस बार देसी घी आ गया था। ढोलक कहाँ से? अमरोहा से है, ढोलक अमरोहा से है। और देखिए गोंडा से दाल है, याद रखिएगा गोंडा से दाल है। लखनऊ से चिकनकारी, ठीक है, चिकनकारी। और ये चिकनकारी मतलब एक चिकन मत वो समझिएगा, एक वस्त्र में जो सिलाई कढ़ाई होती है वो वाला चिकनकारी है। ये आपका अंबेडकर नगर से वस्त्र उद्योग है। केले के रेशे से बने उत्पाद हैं आपके कुशीनगर, ठीक है, कुशीनगर में ये भी क्वेश्चन आपके पे पूछा गया था आर ओ आर ओ में, ठीक है। तो कुशीनगर से केले के रेशे से बने उत्पाद हैं। मंजू उत्पाद आपका मूज उत्पाद, मूज उत्पाद आपका प्रयागराज से है। सॉफ्ट टॉयज, सॉफ्ट टॉयज मतलब कोमल खिलौने कहाँ से हैं? झांसी से लिए, डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है। जस्ते के बर्तन आपका कानपुर देहात है और कानपुर नगर कौन है? तो कम चमड़े के उत्पाद है। इसके बाद खाद्य प्रसंस्करण केला, तो कौशाम्बी, तो कौशाम्बी खाद्य प्रसंस्करण केला है, याद रखिएगा, अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं सिलिका बालू, ठीक है, सिलिका बालू प्रयागराज होता है। कांच बालू कहे तो भी प्रयागराज, बॉक्साइड बांदा में मिलता है, कोयला सिंगरौली में मिलता है, ललितपुर में तांबा सोनराई क्षेत्र से मिलता है, ठीक है। कोयला सिंगरौली से, ललितपुर से तांबा सोनराई क्षेत्र, ये तांबा से, ठीक है, सिलिका प्रयागराज है। अब देखिए चक्रतीर्थ नैमिषारण्य से है। गोविंद देव मंदिर कहाँ है? वृंदावन में है। सलीम चिश्ती दरबार कहाँ है? फतेहपुर सीकरी में है। बौद्ध और एवं जैन मंदिर कौशाम्बी में है, बौद्ध और जैन मंदिर कौशाम्बी में है। विश्वनाथ मंदिर कहाँ है? वाराणसी में है। सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मज़ार, तो ये देवा शरीफ में है। कहाँ पर? देवा शरीफ में है। अट्ठारह हजार ऋषियों की तपो तपस्थली, तो ये अट्ठारह हजार ऋषियों की तपस्थली कहाँ है? नैमिषारण्य में है। कहाँ पे है? नैमिषारण्य में है, याद रखिएगा। अब देखिए ये पार्वती अर्गा पक्षी विहार कहाँ है? गोंडा में है। समसपुर पक्षी विहार कहाँ है? रायबरेली में है। लाख बेहोशी पक्षी विहार कहाँ है? कन्नौज में है। विजय सागर पक्षी विहार कहाँ है? महोबा में है। ओखला पक्षी विहार कहाँ है? गौतम बुद्ध नगर में है।
पटना पक्षी विहार कहाँ है? एटा में है। सुर सरोवर पक्षी विहार आगरा में है। चलते हैं, देखते हैं ज्योग्राफी सेक्शन करते हैं, देखते हैं ज्योग्राफी सेक्शन क्या कर रहा है। इंदिरा पॉइंट बड़ा निकोबार या ग्रेट निकोबार, तो इंदिरा पॉइंट कहाँ पर है? आपका ग्रेट निकोबार में है, इधर इधर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ऊपर क्या होता है? इंदिरा काल होता है आपका सैंतीस डिग्री छः मिनट यहाँ पर है, नीचे आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश यहाँ पर है, ठीक है, नीचे कन्याकुमारी। और ये मुख्य भूमि की बात कर रहे हैं, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर किबूथू है। याद रखिएगा कई बार पूछा गया है सबसे पूर्वी स्थान कौन सा है? किबूथू है, अरुणाचल प्रदेश में है। और सबसे पश्चिमी भाग आठ अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व गुहार मोती, क्या याद रखिए, याद रखेंगे गुहार मोती गुजरात में है, याद रखिएगा, ठीक है। क्या है? गु-, गुहार मोती गुजरात में। अब देखिए ये आपका कहाँ से पास होता है, ठीक है। गुहार मोती शायद इस साइड में है, यहाँ पर है, ठीक है, देख लीजिएगा यहीं पर, लेकिन गुजरात में ही है, ठीक है, याद रखिएगा गुजरात में ही है। अब देखिए ये कर्क रेखा कहाँ से पास होती है? तो गुजरात से पास होती है, राजस्थान से पास होती है, एमपी से पास होती है, छत्तीसगढ़ से, झारखंड से और वेस्ट बंगाल से, त्रिपुरा से और मिजोरम से पास होती है। तो इतने स्थानों से आपका पास होती है क्या? कर्क रेखा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये I S T कहाँ से, मानक समय भारत की, तो ये क-, कितने साढ़े बयासी डिग्री आपका है पूर्वी देशांतर, ठीक है, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, यूपी, फिर एमपी, फिर छत्तीसगढ़, फिर उड़ीसा, फिर आंध्र प्रदेश, ये इतने राज्यों से पास होती है। अब देखिए भूटान के साथ सीमा कौन कौन से बनाते हैं? तो अरुणाचल प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, मेघालय, सॉरी मेघालय नहीं बनाता। अब देखिए एक बार दिखा भी देते हैं, यहाँ पर लिखा गया है भूटान, ये है आपका भूटान। भूटान में देखिएगा भूटान के साथ कौन कौन सीमा बनाता है, ये आपका अरुणाचल प्रदेश यहाँ पे हो गया, यहाँ सिक्किम हो गया, सिक्किम के बाद वेस्ट बंगाल हो गया, असम, ये असम हो गया। मेघालय बना रहा है, मेघालय नहीं, ये बांग्लादेश से बना रहा है, तो चार ही बना रहे हैं, तो एक दो तीन चार, अरुणाचल प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल, सिक्किम। कभी अभी आपको ज़्यादा कंफ्यूज होकर यही देगा मेघालय भूटान के साथ, तो मेघालय देख लीजिए ऊपर नहीं टच हो रहा हो रहा है, सिर्फ ये नीचे ही है, ठीक है। तो मेघालय नहीं बनाता है, सिक्किम बनाता है, अरुणाचल प्रदेश, असम और वेस्ट बंगाल बनाता है, ठीक है, ये भूटान के साथ। तो ये हो गया आपका। म्यांमार के साथ कौन कौन सीमा बनाता है? तो ये देखिए अरुणाचल प्रदेश ये बना रहा है, इसके बाद आपका कौन सा बना रहा है? नागालैंड, नागालैंड ये बना रहा है, नागालैंड ये देखिए इधर बना रहा है, मणिपुर, तो मणिपुर बना रहा है, मिजोरम, तो ये मिजोरम, ये जितने पूरे ये हैं पूरा बना रहे हैं। इससे म्यांमार के साथ सीमा। पश्चिम बंगाल के साथ कौन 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 से बना रहे हैं सीमा? तो यहाँ देखते हैं पश्चिम बंगाल के साथ कौन कौन से बना रहे हैं।
तो यहाँ पर पश्चिम बंगाल के साथ आपका ये सॉरी पश्चिम बंगाल से नहीं बांग्लादेश के साथ, ठीक है, बांग्लादेश पश्चिम बंगाल एक ही दिमाग में आता है। अब देखिए बांग्लादेश के साथ कौन कौन से सीमा बना रहे हैं, तो बांग्लादेश के साथ पश्चिम बंगाल सीमा बना रहा है, ये देखिए अपना पश्चिम बंगाल सीमा बना रहा है, असम बना रहा है, ये ऊपर असम बना रहा है, ठीक है, मेघालय बना रहा है, ये देखिए मेघालय इधर बना रहा है, त्रिपुरा बना रहा है, और ये मिजोरम भी इधर बना रहा है। मिजोरम भूल जाते हैं लोग, लेकिन इधर मिजोरम भी बनाता है, ठीक है। तो ये आपके कौन से वेस्ट बंगाल, वो आपका बांग्लादेश के साथ सीमा बनाता है, ठीक है। जितने जो हैं आपके बांग्लादेश के साथ ये बनाते हैं सीमा, ठीक है, याद रखिएगा। अब चलिए अब देखिए नेपाल के साथ कौन कौन से सीमा बनाते हैं, तो उत्तराखंड है, यूपी है, बिहार है, सिक्किम है, ठीक। और ये वेस्ट बंगाल भी आपका नेपाल के साथ सीमा बनाता है, वेस्ट बंगाल भी नेपाल के साथ सीमा बनाता है, इसको याद रखिएगा, कई लोग इसको नहीं लगाते। तो वेस्ट बंगाल ये देखिए थोड़ा सा टच हो रहा है, यहाँ देखिए मैं दिखाता हूँ, ये देखिए इतना टच हो रहा है वेस्ट बंगाल के साथ, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। कुट्टानाड, कुट्टानाड कहाँ है, तो ये केरला में है। कुट्टानाड क्यों फेमस है, भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है, पीसीएस मेंस 2015 में क्वेश्चन आया है। कुट्टानाड कहाँ है, ये केरला में है, भारत का न्यूनतम क्षेत्र वाला है, क्षेत्र है, ऊंचाई वाला क्षेत्र है, न्यूनतम सबसे नीचे है। यहाँ धान बहुत अच्छी मात्रा में होता है, ठीक है। अब देखिए कुगती वन्य जीव अभयारण्य कहाँ है, तो हिमाचल प्रदेश में। यहाँ हमने वो, ये इन्वायरमेंट में वो, वो हमने वन्य जीव अभयारण्य या बिहार लिए हैं जो आपके टफ हैं, जो मतलब सिंपल नहीं लिए हैं, सब टफ हैं, देखेंगे अभी आप। कुगती वन्य जीव अभयारण्य कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में है। कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में है। ओरगा, ओरंगा, ओरंग, ओरंग आपका कहाँ पर है, तो आसाम में है, ठीक है। तो ओरंग कहाँ पर, वो आसाम में है। उड़ीसा वन्य जीव अभयारण्य कहाँ पर है, तो उड़ीसा वन्य ऊ सॉरी ओस ऊषा कोठी, ऊषा कोठी वन्य जीव अभयारण्य कहाँ पे है, तो उड़ीसा में है, ऊषा कोठी उड़ीसा में है। कांगेर घाटी वन्य राष्ट्रीय वन, तो कांगेर घाटी राष्ट्रीय वन कहाँ है, छत्तीसगढ़ में है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। अब देखिए ऐसे ऐसे क्वेश्चन जब पूछते हैं थोड़ा टफ हो जाता है। कोटी गांव वन्य जीव अभयारण्य, कोटी गांव ये यहाँ लिखा गया है ना, कोटी गांव वन्य जीव अभयारण्य, ये देखिए मैं जूम कर दे रहा हूँ, कोटी गांव वन्य जीव अभयारण्य ये गोवा में है, नागरहोल कर्नाटक में, सब जानते होंगे। अब देखिए राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य ये तीन राज्यों में फैला हुआ है सीमा पर, एक उत्तर प्रदेश की यहीं पे है, ये उत्तर प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश तीनों की सीमा पर यहीं फैला हुआ है। तो वहाँ पर पूछा था क्वेश्चन आपके पीसीएस में कि आपका राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य कौन से राज्य से संबंधित नहीं है, तो यहाँ पर हरियाणा दिया था, हरियाणा से संबंधित नहीं है, हरियाणा ऊपर चला जाता है, ठीक है। तो ये तीन राज्यों से, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और भोपाल मध्य प्रदेश से संबंधित है।
इतना तो आपका हो गया। देखिए जितना अच्छा थे सब टफ थे। अब देखिए वैज्ञानिक नाम ias 2002 में आया है, हम सोचे ले लेते हैं, हो सकता कभी आ जाए। एशियाई जंगली गधा का क्या नाम है? इनका इक्कस हेमिओनस है। बारहसिंघा का रिसर्वर्स दुआरुसेली नाम है। चिंकारा का गजेला बेनेट्टी है। नील गाय का बोस लाफस टैगो कैमल, कैम, कैमलस है, इसका नाम है नील गाय का। अब देखिए पॉलिटी का क्वेश्चन है, पॉलिटी का क्वेश्चन। अब देखिए राज्यपाल क्या होता है आपका, इसका ये राज्यपाल राज्य विधानमंडल का अंग होता है, याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। राज्यपाल राज्य विधानमंडल का अंग होता है, हाँ होता है। राज्यपाल अपनी इच्छा अनुसार किसी समय त्यागपत्र दे सकता है, हाँ ये भी कर सकता है। राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं आर्टिकल 155 के तहत। राज्यपाल राष्ट्रपति के पश्चात पर्यंत अपने पद पर रहेगा, ये भी सही है। राज्यपाल को पद की गोपनीयता और शपथ न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ये आर्टिकल एक सौ उनसठ के तहत दिलवाते हैं। तो याद रखिएगा राज्य के राज्य जो राज्यपाल जो होते हैं गोपनीयता और पद की शपथ न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश देते हैं आर्टिकल 155 के तहत। राज्य का कानूनी सलाहकार महाधिवक्ता आर्टिकल एक सौ पैंसठ के थ्रू आता है। कौन? राज्य का कानूनी सलाहकार महाअधिवक्ता होता है। महाअधिवक्ता राज्य विधानसभा और विधान परिषद की कार्यवाहियों में तो भाग ले सकता है, याद रखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। महाअधिवक्ता राज्य विधानसभा और विधान परिषद की कार्यवाहियों में भाग ले सकता है, ठीक है, किंतु वह मत नहीं दे सकता है, ठीक है। या ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार यही आ जाता है यही क्वेश्चन। तो वो राज्य विधानसभा और विधान परिषद की कार्रवाइयों में भाग लेगा लेकिन मत नहीं देगा। महाधिवक्ता राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेगा। द्विसदनीय मंडल कहाँ कहाँ पे होता है? आंध्र प्रदेश में है, तेलंगाना में है, बिहार में, कर्नाटक में, महा महाराष्ट्र और यूपी में। पहले जम्मू कश्मीर में था, अब वहाँ हट गया। तो द्विसदनीय विधानमंडल जम्मू, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश। अब देखिए इन्वायर इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स का यूएनओ ने किस वर्ष परम गरीबी एब्सोल्यूट पॉवर्टी, ठीक है, परिभाषित की थी? तो उन्नीस सौ पंचानवे में। कब? उन्नीस सौ पंचानवे में इन यूएनओ ने एब्सोल्यूट गरीबी परिभाषित किया था। Multi dimensional poverty index UP PCS 2019 में क्वेश्चन आया है, कह रहे थे इसके कितने मतलब वो लिए जाते हैं इंडेक्स, तो ये हेल्थ लिया जाता है, एजुकेशन लिया जाता है, लाइफ स्टैंडर्ड लिया जाता है, ठीक है। तो यही आपका पैमाना होता है, कौन सा?
ये हेल्थ, एजुकेशन और लाइफ जीवन स्तर, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी से बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। कल्चरल पॉवर्टी, गरीबी की संस्कृति किसने दिया था? ऑस्कर लुइस ने दिया था। यूपीपीसी 2020 में क्वेश्चन आया था कि कल्चरल गरीबी की संकल्पना किसने दिया था? ऑस्कर लुइस ने दिया था। निर्धनता का दुष्चक्र की अवधारणा नक्श ने यूपीपीसी 2014 में आया था। निर्धनता का दुष्चक्र की अवधारणा नक्श ने दिया था। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना फुटपाथ विक्रेता यूपीपीसी 2022 में। प्रधानमंत्री जो स्वनिधि योजना है किससे रिलेटेड है? फुटपाथ विक्रेता से। जो फुटपाथ जब कोरोना आया था तो इन सबको लोन दिया जा रहा था दस दस हज़ार रुपये का, ठीक है। तो ये प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के तहत। अन्योदय योजना, तो गरीबों में सबसे गरीब की याद रखिएगा सहायता करना, अन्योदय योजना अन्य का कार्यक्रम, गरीबों में सबसे गरीबों की, जो गरीब है उनकी सबसे गरीब की सहायता करना। नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन, ठीक है, ये कब आया? नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन 2007 और 8 में आया। संकल्प किससे रिलेटेड है? कौशल विकास से रिलेटेड है। 19 जनवरी 2018 में शुरू हुआ। संकल्प आपका कौशल विकास से है, 19 जनवरी 2018 से शुरू हुआ। 25 सितंबर 2014 को दीनदयाल अंत्योदय योजना, ठीक है, दीनदयाल अंत्योदय योजना ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में कौशल विकास से संबंधित है। किससे? ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में कौशल विकास से संबंधित है। सर्वप्रथम ई राशन कार्ड सेवा प्रारंभ की गई दिल्ली सरकार द्वारा 27 मार्च 2015 को। सर्वप्रथम ई राशन कार्ड प्रारंभ की गई दिल्ली द्वारा 27 मार्च 2015 में एक क्वेश्चन आया है। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार मनरेगा की, नरेगा की बात कर रहे हैं, फिर नरेगा बनेगा, तो इसको प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह द्वारा 2 फरवरी 2006 को आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले में, कब? आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले से प्रारंभ किया गया। देश के 200 जिले में, कौन से? देश के पहले 200 जिले में प्रारंभ किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1 अप्रैल 2008 को संपूर्ण देश में लागू कर दिया गया। कब? 1 अप्रैल 2008 को इसे संपूर्ण देश में लागू कर दिया गया और 2 अक्टूबर 2009 को इसका नाम बदलकर मनरेगा कर दिया गया। इतना याद रखिएगा, जब मनरेगा से क्वेश्चन आएगा तो लगभग यहीं से आ जाता है, ठीक है। तो 2 अक्टूबर 2009 को इसका नाम मनरेगा कर दिया गया। तो आज के बाद आज इतना ही। आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, जो 100 टारगेट है उसको पूरा कर दीजिएगा। हम फिर नए वीडियो कल 9 बजे फिर लाएंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।